लोगसभा के स्पीकर आदर्णिय श्री ओम बिरला जी, राजसभा के उपसभापती, श्री हरिवाँश जी, मानिय साउसदगर्ण, सभी वरिष्ट जनप्रतिनिदी, विशिष्ट अतिथी अन्य सभी महनुभाव, और मेरे प्यारे देश वास्यों, हर देश की विकास यात्रा में, कुछ पल ऐसे आते हैं, जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं, आज 28 मैं, 2023 का ये दीन, ऐसा ही शुब अवसर है, देश, आजहादी के 75 बर्ष होने पर, अमरित महोत्सों बना रहा है, इस अमरित महोत्सों में, भारत के लोगों ने, अपने लोकतंत्र को, संसत के इस नए भवन का उपहार दिया है, आज सुब्य ही, संसत भवन परिसर में, सर्वपन्थ प्रार्षना हुई है, मैं सभी देश वासियों को, भारतिय लोकतंत्र के, इस स्वनिम्षन की, बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, ये सिर्फ एक भवन नहीं है, एक सो चालीस करोड भारत वासियों की, आकांचाओं और सपनों का प्रतिम्ब है, ये विश्व को, भारत के द्रड संकल्प का, संदेश देता, हमारे लोकतंत्र का मंदीर है, ये नया संसद्भवन, योजना को यथार्थ से, नीती को निर्मार से, इच्छा शक्ती को क्रिया शक्ती से, संकल्प को सिद्धी से जोडने वाली, एहम कड़ी साबित होगा, ये नया भवन, हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सप्नों को, साकार करने का माध्यम बनेगा, ये नया भवन, आत्म निर्वर भारत के सुर्यों दैका साक्षी बनेगा, ये नया भवन, विच्शिज भारत के संकल्पों की, सिद्धी होते हुए देखेगा, करता हुए जया ।